जोस्तो साका हरी खाने में चाना को एक बहुत ही पॉस्टिक आहर माना जाता है और ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें प्रोटीन की अच्छी कासी मातर होने के साथ-साथ कई दूसरे ज़रूरी निट्रियन भी काफी मातर हैं मौजूद होते हैं लेकिन यह यह भी समझना जरूरी ह कि किसी भी खाने का पूरा फाइदा शरीर को मिलने के लिए उस खाने के फाइदे और नुकसान पता होने के साथ-साथ उसे खाने का सही समय और सही तरीकी का भी पता होना बहुत सरूरी होता है इसलिए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे के चला खाने के क्या-क्या फाइद है और क्या क्या नुकसान होते हैं एक दिन में कम से कम और जादह से जादह कितना चला क्हाना चाहिए इसे खाने का सही समय क्या है यानि सुबा दो पहर शाम और इसे पानी में भिगो कर कच्चा अंकुरित करके या फिर अच्छी तरह पगा कर खाना चाहिए और वजन बढ़ाने और घटाने वाले लोगों को चना को अपने खाने में किस तरह शामिल करना चाहिए शुरू करते हैं कि चना खाने की क्या-क्या फाइदे और क्या नुकसान होते हैं दोस्तों चने में कार्बोहाइडिट और प्रोटीन की सबसे ज़दा मातरा होती है और साथ ही इसमें विटामिन B9 यानि फॉलिक एसिद, मैगनीज, आईरन, पोटेशियम, कॉपर, जिंक और दूसरे कही तरह के वाइटमिन्स और मिनरल्स काफी मातरा होते हैं लेकिन सबसे अच्छी बात ये है, कि चने में फाइबर की भी अच्छी खासी मातरा होती है जो की कार्बोहाइडिट को रेगुलेट करने के साथ-साथ, कब्स को दूर करने और पाशन को बहतर बनाने में भी बहुत मदद करता है क्योंकि किसी भी वेक्ति में गब्स होने का सबसे बड़ा कारण होता है खाने में फाइबर की कमी और जो की चने में बहुत ही सही मातरा मौजूद होता है यह तोचा और बाल के लिए अच्छा तो होता ही है साथी शरीर में बुरे कोलेस्टरॉल के मातरा को गटाने ब्लड प्रेशर और ब्लड शुकर को कंट्रोल करने में भी बहुत मदद करता है साथी इसमें जो हाई क्वैल्टी प्रोटीन होता है वो वज़न बढ़ाने और घटाने दोनों में ही बहुत मदद करता है लेकिन उसके लिए जरूरी है कि इसका सही तरीके से इस्तमाल किया जाएं और जो की आगे हम इसी वीडियो में जानेंगे अब बात आती है कि चना कच्चा पका हुआ या फिर अंकुरित करके खाना चाहिए दोस्तो यहाँ इस बात का सबचना ज़रूरी है कि चना को हर अलग-अलग तरीके से खाने से उसके फाइदे भी अलग-अलग होते हैं और कुछ सिच्वेशन में सही जानकरी ना होने के वज़े से ये शरीर के नुकसान भी पहुचा सकता है दोस्तो पानी में भीगे हुए कच्चे चने में पोशक तत्वों की मातरा तो ज़्यादा होती ही है लेकिन ये पच्चने में भी थोड़ा भारी होता है क्योंकि अंकुरित चने में इंजाइन, प्रोटीन, वाइटमिन्स, मिंडल्स और फाइबर की मातरा काफियत तक बढ़ जाती है और यहां समझेने वाली बात ये भी है कि वैसे भी चना कंप्लीट सोर्स अब प्रोटीन फूर्ड नहीं माना जाता क्योंकि इसमें मेथियोनी नाम का एक अमाइनोसीड मिसिंग होता है लेकिन चना अंकुरित होने के बाद इसमें पूरे अमाइनोसीड की पूर्ती हो जाती है और ये एक कंप्लीट प्रोटीन फूर्ड बन जाता है लेकिन यहाई इस बात कभी खया लखना ज़रूरी है कि अंकुरित चने के इतने सारे फायदा होने के बावजूद इसमें एक कमी भी पाई जाती है और जो की है इसमें पाये चाने वाला बैक्टिरिया भीगे हुए चने को अंकुरित होने के लिए लंबे समय तक रखने के वज़े से इसमें कुछ बैक्टिरिया गुरू होने के बीचांसे बहुत साथा बाढ़ जाते हैं और यही वज़या है कि बच्चे, बुढ़े और गर्वती महिलाओं को अंकुरित चना कच्चा यानि के बिना उबाले हुए इस्तमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इन लोगों की immunity power कमसर होती है जिससे की कच्चे अंकुरित चने में मौझूद बैक्टिरिया शरीर को नुकसान भी पहुचा सकता है जबकि चने को उबाल कर या फिर थोड़ा पका कर खाने से उसमें vitamins और मिनलर्स की मातरा में थोड़ी कमी तो आती है लेकिन ये खाने में ज़्यादा safe और पच्चने में ज़्यादा असान हो जाता है जिससे की इसका हर कोई इस्तमाल कर सकता है अब बात आती है कि चना कब खाना चाहिए यानि इसे खाने का सही समय क्या है दोस्तो पके हुए चने का दिन भर में कभी भी इस्तमाल कर जा सकता है लेकिन ज़्यादा बैतर ये है कि इसका सुबह के नाष्टे में इस्तमाल कर जाए जबकि पानी में भीगे हुए यानि कच्चे चने का हमेशा ही सुबा खाली पेठी इस्तमाल करना चाहिए और इसे खाने के बाद दूसरा कुछ भी खाने के लिए कम से कम एक से दीर गंते का गैप सरूर रखना चाहिए थाकि चना के खाने का पूरा फाइदा शरीर को मिल सके अब बात आती है कि इसे कितना खाना चाहिए दोस्तों किसी भी वैक्ति को एक दिन में कितना चाना खाना चाहिए ये उस वैक्ति के पार्चन और उसके फिजिकल एक्टिविटीज में निर्फड करता है लेकिन फिर भी पहले बात तो ये कि अगर आप पानी में बिगए हुए यानि कच्चे चने का इस्तमाल करते हैं तो आपको इसका एक या दो मुठी से ज़ादा इस्तमाल नहीं करना चाहिए और इसे खाते समय बहुती अच्छे से चबा कर खाना चाहिए क्योंकि पानी में बिगए हुआ चना पचने में तोड़ा बारी होता है जिससे की इसका ज़्यादा मतरह में इस्तमाल करने से गैस और आपचन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है जबकि इसे उबाल कर या फिर किसी भी तरह पका कर खाने से पचास से साट ग्राम चैने का कोई भी इस्तमाल कर सकता है और जो लोग जीम या एक्सेसाइज करते हैं वो अपनी सरुषत के हिसाब से सौ या डेर सो ग्राम तक भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन यहाँ भी एक बात का ख्याल लगना ज़रूरी है कि आप एक ही बार में सौ से डेर सो ग्राम चैने का इस्तमाल ना करें बलकि थोड़ा थोड़ा करके दो से तीन बार में इसका इस्तमाल करें अब बात आती है कि वचन घटाने और बढ़ाने वाले लोगों को चने को अपने खाने में किस तरह से शामिल करना चाहिए दोस्तों चने में प्रोटीन की अच्छी खासी मात्रा होने के वज़े से ये शरीर में गोष्ट की मात्रा को बढ़ाने और बढ़ी ओई चर्वी को कम करने में भी बहुत मदद करता है साथ ही इसमें कार्बोहाइडिट के साथ फाइबर मौजुद होने के वज़े से ये एक लोग लाइसेमिक फूड की श्रेणी में आता है और जो कि बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि लोग लाइसेमिक फूड शरीर में धीरे धीरे अबसाब होता है जिससे की ये खून में शुगर और शरीर में चड़बी की मातर को बढ़ने से रोकता है अगर आप वज़न घटाने की डाइट फॉलो कर रहे हैं तो बहतर है कि 20-25 गरम चने को पानी में डालकर रात बर फूलने के लिए छोड़ दें और अगर आपको कच्चा चना ठीक से नहीं पस्ता या फिर गैस की प्रबलम होती है तो बहतर है कि चने को उबालकर खाएं साथ ही आप चने को कच्चा खाएं या उबालकर उसके टेस्ट को इनहेंस करने के लिए आप उसमें प्याज, टमाटर, धनिया पता, थोरी से हरी मिर्च, नीम्बू का रस और चुटकी भर नमक का भी इस्तमाल कर सकते हैं क्योंकि ऐसा करने से टेस्ट तो बहतर होता ही है, साथ ही इसमें पोशेक्त दो की मातरा भी कुछ हतक बढ़ जाती है इसके इलावा अगर आप शाहें तो थोड़े से भूने हुए चने का शाम को स्नैक्स के रूप में भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन यहाँ भी इस बात का ख्याल लगना ज़रूरी है कि भूने हुए चने को भी छिलके के साथ ही खाएं क्योंकि पूरा फाइबर इसके छिलके में ही मुझूद होता है और अगर आफ वचन बढ़ाने की डाइट फॉलो कर रहे हैं तो चने को हमेशा पाका कर ही खाएं ताकि यह शरीर में जल्दी पच्छ रकें और इसके लिए रात वर पानी में भीगाये गए 50 क्राम चने को सुबा के नास्ते में हलके से नमक मिजडाल कर उबाल का इस्तमाल करें दोपहर में 25-30 गरम भुने हुए चने का थोड़े से गुड़ के साथ इस्तमाल करना चाहिए और इतना ही भुना हुआ चना शाम के वक्त गुड़ के साथ भी इस्तमाल किया जा सकता है हलाकि वचन बढ़ाने या घटाने में सिर्फ चना अकेले कुछ नहीं कर सकता क्योंकि ये पूरी तरह से किसी भी व्यक्ति के पूरे दिन खाया चाने वाले खाने और लाइफस्टैल पर डिपेंड करता है इसलिए वचन बढ़ाने और घटाने इन दोनों टॉपिक पे अलग से ही डिटेल में वीडियो बनाने के सरुरत है साथ ही मैं एक बात और आपको बताना चाहूंगा किहर सीरिस की आखरी वीडियो जिसमें उम्र से पहले सफेद हो रहे बालों के बारे में जो बताना था वो वीडियो लॉक्डाउन के वज़े से लेट हो गई है क्योंकि उस वीडियो में जो चीज़े बताई जाए की वो अभी के समय में मिलना ही मुश्किल है आप लोग और कौन से टोपिक पर वीडियो चाहते हैं वो कमेंट करके ज़रूर बताएं तो बस आज के लिए इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें और तब तक के लिए अपना खया लखें अल्ला हाफिव